दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Bharti_Tech_Channel पर। मैं हूं आपका अपना दोस्त अजय कुमार भारती। तो आज के इस वीडियो में बेसिकली मैं आपसे बात करने वाला हूं Microsoft Office के बारे में। जी हाँ, Microsoft Office अभी तक आपने देखा होगा कि ये Microsoft Office को लैपटॉप अथवा पीसी में ही इंस्टॉल किया जा सकता है और वहां पर ही एक्सेल, पावर पॉइंट और वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट आज मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा जिसकी सहायता से आप अपने स्मार्टफोन में भी M S power point, Excel और वर्ड यानी कि ऑफिस को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वो क्या तरीका है, उसको कैसे हम यूज़ करेंगे, क्या क्या करना होता है, कहाँ से हम सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेंगे, तो सब कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बस आपको काम क्या करना है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना है अंत तक, तभी आपके समझ में आएगा कि आपको ये सब चीज़ें कैसे करनी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अब आप मोबाइल की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर मैं मोबाइल की स्क्रीन पर आ गया हूँ। अब यहाँ पर आपको काम क्या करना है, आपको टाइप करना है Microsoft Office. ठीक है, तो प्ले स्टोर में आपको इसे टाइप कर देना है और इसका लिंक भी मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो उस लिंक पर क्लिक करके भी आप इसको ओपन करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ और इसे मैंने डाउनलोड किया हुआ है। तो सिंपली अब इसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने नज़र आएगा और यहाँ पर काफ़ी सारी सेटिंग्स हैं और नॉर्मली अगर देखा जाए तो सेटिंग्स लगभग होती हैं। यहाँ पर आपको क्या-क्या मिलेगा, ठीक है, अगर आपके पास आईडी पासवर्ड है, आपने इसे बनाया है, तो यहाँ पर आप इसे लॉगिन भी कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर प्लस वाले पर आपको चले आना। ठीक है, यहाँ पर आने के बाद आप देख सकते हैं note, lens, Word, Excel and PowerPoint, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि वर्ड पैड अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, कुछ भी लिखना चाहते हैं, यहाँ पर आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर आना होगा। ठीक है, जैसे ही आप ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे आप लैपटॉप में यूज़ करते हैं ठीक उसी तरीके से आप मोबाइल में भी अच्छे से आप ms word को यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इजी है, इसमें आपको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। ठीक है, तो उसके बाद आप चाहें तो डॉक्यूमेंट को सेव करके भी रख सकते हैं as a P D F, as a document, print भी निकाल सकते हैं। तो सिंपली अब नेक्स्ट बात करते हैं। अब फिर से प्लस पे आपको आना है वर्ड एक्सेल पर और एक्सेल को आप ओपन कर लेंगे। तो ms excel को ओपन करने के बाद जी हाँ, देख सकते हैं कि सिंपल तरीका जो भी मैंने बताया उसमें बिल्कुल आपको वैसे ही दिखेगा जैसे आपको लैपटॉप अथवा पीसी में देखने को मिलता है। सारी चीज़ें सेम है, कोई भी इसमें आपको चेंजिंग नहीं देखने को मिलेगा। तो आप आसानी से बस यहाँ पर अगर आप इसमें कुछ राइट करना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं, तो आपके सिंपल जो मोबाइल का जो कीपैड होगा उस कीपैड से आप इसको नहीं लिख सकते हैं। इसमें लिखने के लिए आपको करना क्या होता है कि आपको कीबोर्ड कनेक्ट करना पड़ता है। और कीबोर्ड कनेक्ट कैसे करना है उस पर भी मैं एक वीडियो जल्द ही बना रहा हूँ, तो उस वीडियो को आप वॉच करके इस पर देख सकते हैं कि कैसे आप इसमें टाइपिंग करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं पावर पॉइंट की। तो फिर से आपको प्लस वाले पे आना है और पावर पॉइंट पर आने के बाद ब्लैंक प्रेजेंटेशन पर चले जाना है। यहाँ पर भी अगर बात करें इसको यूज़ करने के लिए तो आप नॉर्मल मोबाइल की की से इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। यानी कि अगर इसमें कुछ लिखना होगा तो सिंपली आपको लिखने के लिए क्या करना होता है, आपको लैपटॉप या फिर अन्य चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसके लिए आपको करना क्या होता है कि आपको कीबोर्ड कनेक्ट करना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पर चीज़ें राइट कर सकते हैं। तो ये तीन चीज़ें आपको जानना ज़रूरी था और यही तीन चीज़ें आपको यहाँ पर नॉर्मली मिलती हैं। और नोट्स में जाने के बाद आप यहाँ पर कोई अपना डेटा सेव कर सकते हैं लिख के, तो काफ़ी अच्छा है और इससे आप डाउनलोड कर लीजिए और लैपटॉप की तरह ही इसे आप यूज़ कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और नॉलेजेबल भी लगा होगा। अगर आपको इसमें जो भी चीज़ें बताई गई हैं वो अच्छी लगी हैं तब आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियो आपको कंटिन्यू मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.